नमस्कार। प्रस्तुत है कोविड 19 पर विशेष समाचार कार्यक्रम। केंद्र सरकार ने पूर्णबंदी 4 मई से दो और सप्ताह के लिए बढ़ाई। ग्रीन जोन इलाकों में छूट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उड्डयन और ऊर्जा क्षेत्र की समीक्षा के लिए अलग अलग बैठकें की। रेल मंत्रालय विभिन्न स्थानों पर फंसे प्रवासी मजदूरों और अन्य लोगों के आवागमन के लिए श्रमिक स्पेशल रेलगाड़ियाँ चलाएगा। तेलंगाना से पहली विशेष रेलगाड़ी झारखंड के लिए आज रवाना। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा, मरीजों की स्वस्थ होने की दर पिछले चौदह दिन में 25 प्रतिशत से अधिक हुई। चिकित्सा उपकरणों की कोई कमी नहीं। सात राज्यों की 200 नई मंडियाँ कृषि उपज के विपणन के लिए ई नैम प्लेटफॉर्म से जुड़ी। और आज अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाया जा रहा है। कोविड 19 पर विशेष समाचार कार्यक्रम में अपने सहयोगी सिद्धार्थ सिंह के साथ मैं विशाल शर्मा। केंद्र सरकार ने मौजूदा लॉकडाउन की अवधि को 4 मई से दो और सप्ताह के लिए बढ़ाने का फैसला किया है। गृह मंत्रालय ने आपदा प्रबंधन अधिनियम के तहत लॉकडाउन की अवधि बढ़ाने का आदेश जारी कर दिया है। गृह मंत्रालय ने कहा है कि ये निर्णय देश में कोरोना संक्रमण की स्थिति की व्यापक समीक्षा के बाद लिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज उड्डयन और ऊर्जा क्षेत्र की समीक्षा के लिए अलग अलग बैठकें की। प्रधानमंत्री ने भारत के नागर विमानन क्षेत्र को और अधिक कुशल बनाने की प्रस्तावित कार्यनीति की समीक्षा की। इसमें सैन्य कार्य विभाग के सहयोग से ये निर्णय लिया गया कि देश के हवाई क्षेत्र का उपयोग इस प्रकार किया जाना चाहिए कि गंतव्य तक पहुँचने में कम समय लगे, लोगों को लाभ हो और विमानन कंपनियों की लागत में भी कमी आए। अधिक राजस्व जुटाने और हवाई अड्डों पर कार्यकुशलता बढ़ाने के लिए नागर विमानन मंत्रालय से कहा गया है कि वो सार्वजनिक निजी भागीदारी के आधार पर छह और हवाई अड्डों के लिए तीन महीने के भीतर निविदा प्रक्रिया शुरू करे। बैठक में नागर विमानन महानिदेशालय की ई परियोजना की भी समीक्षा की गई। बैठक में यह निर्णय लिया गया कि मंत्रालय और इसके अधीनस्थ संगठनों की सुधार संबंधी सभी पहल समयबद्ध तरीके से की जानी चाहिए। प्रधानमंत्री ने आज बिजली क्षेत्र के अधिकारियों के साथ भी बैठक की। उन्होंने बिजली क्षेत्र की मजबूती और कार्य कुशलता में वृद्धि के लिए दीर्घकालिक उपायों पर भी चर्चा की। इनमें कारोबारी सुगमता, नवीकरणीय ऊर्जा के विस्तार, कोयला आपूर्ति में आसानी, सरकारी और गैर सरकारी क्षेत्र की भागीदारी और बिजली क्षेत्र में निवेश बढ़ाने के उपायों पर चर्चा की गई।
श्री मोदी ने कहा कि अर्थव्यवस्था को आगे ले जाने में बिजली क्षेत्र की भूमिका महत्वपूर्ण है। बिजली क्षेत्र में निजी निवेश आकर्षित करने के लिए अनुबंध को प्रभावी तरीके से लागू करने पर भी चर्चा की गई। प्रधानमंत्री ने कहा कि लोगों को चौबीसों घंटे बिजली उपलब्ध कराना जरूरी है। बिजली वितरण कंपनियों की आर्थिक स्थिति में सुधार, बिजली शुल्क को युक्तिसंगत बनाने और सब्सिडी को समय पर जारी करने तथा बेहतर संचालन के उपायों पर भी विचार विमर्श हुआ। बैठक में गृहमंत्री अमित शाह, वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन, नागर विमानन मंत्री हरदीप पुरी, विद्युत और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह और वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर के साथ वरिष्ठ अधिकारी भी मौजूद थे।
रेल मंत्रालय ने पूर्णबंदी के कारण विभिन्न राज्यों में फंसे कामगारों, तीर्थयात्रियों, पर्यटकों, विद्यार्थियों और अन्य लोगों के लिए आज से श्रमिक स्पेशल रेलगाड़ियां चलाने का फैसला किया है। ये रेलगाड़ियां दो राज्य सरकारों के अनुरोध पर केवल गंतव्य स्थान पर ही रुकेंगी। इन रेलगाड़ियों के सहज संचालन के लिए नोडल अधिकारियों की नियुक्ति की जाएगी। यात्रियों को संक्रमण मुक्त की गई बसों से स्टेशन लाकर जांच की जाएगी। यात्रा के लिए मास्क पहनना अनिवार्य होगा। इन यात्रियों को भेजने वाली सरकार भोजन और पानी मुहैया कराएगी। गंतव्य स्टेशन पर भी यात्रियों की जांच और संगरोध की व्यवस्था की जाएगी। गृह मंत्रालय ने लॉकडाउन के दौरान फंसे लोगों को निकालने के लिए रेलगाड़ियों की अनुमति दे दी है। आदेश में कहा गया है कि रेल मंत्रालय इन रेलगाड़ियों की आवाजाही के लिए राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ समन्वय बनाने के लिए नोडल अधिकारी नामित करेगा। रेल मंत्रालय टिकटों की बिक्री, सामाजिक दूरी बनाए रखना और अन्य सुरक्षा उपायों के लिए विस्तृत दिशा निर्देश जारी करेगा। राजस्थान में फंसे झारखंड के विद्यार्थियों को वापस लाने के लिए दो विशेष रेलगाड़ियां आज रात कोटा से रवाना होंगी। एक ट्वीट संदेश में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विद्यार्थियों को वापस लाने में मदद के लिए केंद्र सरकार, रेल मंत्रालय और राजस्थान सरकार को धन्यवाद दिया है। झारखंड तेलंगाना से अपने प्रवासी मजदूरों को विशेष रेलगाड़ी से वापस ला रहा है। अन्य राज्यों ने भी अपने मजदूरों को वापस लाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। झारखंड अपने प्रवासी मजदूरों को वापस लाने वाला पहला राज्य बन गया है। हमारी संवाददाता ने खबर दी है कि लॉकडाउन के दिशा निर्देशों में ढील के बाद तेलंगाना के लिंगमपल्ली रेलवे स्टेशन से रांची के हटिया रेलवे स्टेशन के बीच आज रेलगाड़ी चलाई गई।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कल ट्वीट कर यह बताया था कि उन्होंने केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल के साथ झारखंड के अपने प्रवासी मजदूरों को रेलवे के माध्यम से सुदूरवर्ती स्थानों से घरों में वापस लाने में सहयोग देने के लिए बातचीत की थी। लगभग 1200 मजदूरों की आधी रात के बाद अपने गंतव्य तक पहुंचने की उम्मीद है। फिलहाल हटिया रेलवे स्टेशन को रेलवे अधिकारियों की देखरेख में सैनिटाइज करने का काम किया जा रहा है। आकाशवाणी समाचार के लिए मैं रांची से शिल्पी।
राजस्थान में जयपुर और कोटा से दो रेलगाड़ियाँ फंसे प्रवासी कामगारों और विद्यार्थियों को ले जाने के लिए आज रात पटना के लिए रवाना होंगी। ये रेलगाड़ियाँ आज रात 10 बजे रवाना होंगी और कल तीसरे पहर पटना पहुंचेंगी। इनमें 18 शयनयान और द्वितीय श्रेणी के चार सामान्य कोचों सहित कुल 24 कोच हैं। यात्रा के दौरान आपसी सुरक्षित दूरी का पालन किया जाएगा। सुचारू यात्रा के लिए इन रेलगाड़ियों में सुरक्षा बल तैनात होंगे। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने प्रवासी मजदूरों और विद्यार्थियों को वापस लाए जाने में मदद के लिए केंद्र सरकार, रेलवे और राजस्थान सरकार को धन्यवाद दिया है। दिल्ली सरकार देशव्यापी लॉकडाउन के कारण राजस्थान में फंसे अपने विद्यार्थियों को वापस लाने के लिए करीब 40 बसें कोटा भेज रही है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि विद्यार्थियों को लेकर इन बसों के कल दिल्ली पहुँचने की संभावना है। उन्होंने कहा कि सरकार ने उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड सहित कुछ अन्य राज्यों के साथ भी बातचीत की है ताकि फंसे हुए लोगों को उनके गृह राज्यों में भेजा जा सके। इस बीच गृह मंत्रालय ने विस्तारित अवधि के दौरान विभिन्न कार्यों के लिए नए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। ये दिशा निर्देश देश के जिलों को रेड, ग्रीन और ऑरेंज जोन में विभाजित करते हुए इनमें निहित जोखिम पर आधारित हैं। इन दिशा निर्देशों में ग्रीन और ऑरेंज जोन वाले जिलों में कई छूटें दी गई हैं। ग्रीन जोन वाले ज़िले वे होंगे जिनमें अब तक या पिछले 21 दिन में कोरोना का कोई मरीज़ सामने नहीं आया है। रेड जोन वाले जिलों के लिए कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या, कोरोना के पुष्ट मामलों के दोगुनी होने की दर और जाँच तथा निगरानी की सीमा को ध्यान में रखा जाएगा। रेड और ग्रीन जोन से बाहर के जिलों को ऑरेंज जोन माना जाएगा।
केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर ने आज अन्य प्रदेशों में फंसे मजदूरों, छात्रों और अन्य लोगों की निकासी को सुगम बनाने के लिए ऑनलाइन पंजीकरण और हेल्पलाइन नंबर की सुविधा शुरू की। जम्मू कश्मीर प्रशासन ने कोविड 19 के कारण लॉकडाउन के मद्देनजर विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में इन लोगों की निकासी के समन्वय और निगरानी के लिए सात अधिकारियों की नियुक्ति की। ऑनलाइन पंजीकरण फॉर्म में कुछ जानकारी देनी होगी। ऑफलाइन पंजीकरण के लिए लोग इन हेल्पलाइन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। प्रवासी लोग श्रम विभाग के इन हेल्पलाइन नंबरों का उपयोग कर सकते हैं। कश्मीर संभाग में वापसी के लिए नौ सात नौ सात एक सात दो तीन पाँच छह और आठ आठ नौ नौ छह चार छह तीन सात तीन। जम्मू डिवीजन में वापसी के लिए नंबर है नौ चार एक नौ चार दो चार दो आठ एक और सात आठ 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 छह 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 पाँच पाँच। हरियाणा पुलिस ने कोविड 19 के मद्देनजर दिल्ली गुरुग्राम सीमा को आज सील कर दिया है और राष्ट्रीय राजधानी से आने वाले लोगों से वापस जाने को कहा। आज सुबह 10 बजे से समुचित अनुमति पत्र के बिना वाहनों और लोगों को अगले आदेश तक रोक दिया गया है। केवल आवश्यक सेवाओं से जुड़े लोगों और सरकारी अधिकारियों को छूट दी गई है।
तमिलनाडु में वित्त सचिव कृष्णन के नेतृत्व वाली समिति ने लॉकडाउन संबंधी अपनी रिपोर्ट आज मुख्यमंत्री ई पलनीसामी को सौंप दी। लॉकडाउन समाप्त होने के बाद प्रतिबंधों को हटाने के तौर तरीकों के संबंध में चिकित्सा विशेषज्ञों की समिति और सभी जिला अधिकारियों ने भी मुख्यमंत्री को अपने विचारों से अवगत करा दिया है। इस बीच राज्य में कोरोना के कुल 203 नए मामलों के साथ ही राज्य में कोरोना मरीजों की संख्या बढ़कर 2526 हो गई है। हालाँकि इनमें से एक मामले ही सक्रिय हैं। राज्य में कोरोना से अब तक 28 लोगों की मौत हुई है। ये समाचार हमारी website news on A I R dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on A I R पर भी उपलब्ध हैं।
लोकप्रिय धारावाहिक महाभारत प्रतिदिन दोपहर 12 बजे और शाम 7 बजे डीडी भारती फ्री डिश और अन्य डीटीएच चैनल पर। सब्सक्राइबर्स अपना चैनल नंबर नोट करें DD six zero Tata Sky one one nine four Airtel one five one Sun Direct three two six Videocon DTH four eight zero Dish TV one nine seven और डेन फाइव टू टू। समय याद रखें दोपहर 12 बजे और शाम 7 बजे। प्रतिदिन देखें लोकप्रिय धारावाहिक महाभारत।
अथ श्री महाभारत कथा।
दर्शकों का पसंदीदा धारावाहिक श्री कृष्ण जल्द आ रहा है डीडी नेशनल फ्री डिश और अन्य डीटीएच चैनल पर। सब्सक्राइबर्स अपना चैनल नंबर नोट करें। Free dish 001, Tata Sky 114, Airtel 148, Sun Direct 302, Videocon D2H 149, Dish TV 193 और डेन 138। आगामी आकर्षण धारावाहिक श्री कृष्ण।
ये आकाशवाणी है।
देश में अब तक कोविड 19 के कुल पैंतीस हजार तैंतालीस मामले सामने आए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के एक अधिकारी ने आज नई दिल्ली में इसकी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि अब 25 प्रतिशत से अधिक रोगी चौथे दिन में ठीक हो रहे हैं, जो एक अच्छा संकेत है।
पिछले 24 घंटों में भारत में कोविड 19 के 1993 कंफर्म केसेज आए हैं, जिससे कि हमारी टोटल कंफर्म केसेज की संख्या अब 35,043 केसेज हो चुकी है। इनमें से 25,007 cases presently active medical supervision में हैं। अगर हम पिछले 24 घंटे में देखें तो 564 पेशेंट्स क्योर हो चुके हैं, जिससे कि हमारी total tally of recovered cases बढ़कर अब 8,888 हो चुकी है। इस तरीके से हम देखते हैं तो हम पाते हैं कि हमारा रिकवरी रेट निरंतर बढ़ते हुए अब 25.37 परसेंट हो चुका है।
अधिकारी ने बताया कि कोरोना से देश में मरने वालों की संख्या एक हजार एक सौ सैंतालीस है। पिछले 24 घंटे में सड़सठ लोगों की मृत्यु हुई है। उन्होंने कहा कि राज्य और जिला प्रशासन को रेड और ऑरेंज जोन वाले जिलों में दिशा निर्देशों के पूरी तरह पालन पर ध्यान देना चाहिए ताकि संक्रमण की श्रृंखला टूट सके।
जैसे कि आप सभी को पता है कि देश के विभिन्न जिलों को रेड, ऑरेंज और ग्रीन जोन में बांटा गया है। राज्य और जिला प्रशासन द्वारा कंसंट्रेटेड एफर्ट्स करते हुए यह इंश्योर करना है कि जिन भी जिलों में केस आए हैं, यानी कि रेड या ऑरेंज डिस्ट्रिक्ट, वहां पर इफेक्टिव और स्ट्रिंजेंट कंटेन मेजर्स के थ्रू चेन ऑफ ट्रांसमिशन को ब्रेक किया जाए। केसेज एंड कॉन्टैक्ट, यानी कि जितने भी केसेज आए हैं उनको और उनके कॉन्टैक्ट्स को मैप किया जाए। वह केसेज और उनके कॉन्टैक्ट, उनका ज्योग्राफिकल डिस्पर्शन क्या है उसको एनालाइज किया जाए।
स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारी ने बताया कि हाथों को साफ रखने, साफ सुथरी हवा में सांस लेने, पर्यावरण को स्वच्छ रखने और सुरक्षित दूरी बनाए रखने का कोरोना से निपटने में दूरगामी असर होगा। उन्होंने कहा कि अब ये सब बातें सामान्य जीवन का हिस्सा बन जाएंगी और लोगों को सतर्क, जागरूक तथा सावधान रहने की आदत डालनी होगी। कोरोना संक्रमित इलाकों से बाहर भी लोगों को सरकारी दिशा निर्देशों का पालन करना होगा और इन बदलावों के प्रति सचेत रहना होगा। उन्होंने कहा कि संक्रमण वाले इलाकों और लोगों तथा उनके संपर्कों को चिन्हित करना होगा। अधिकारी ने बताया कि देश में चिकित्सा उपकरणों की कोई कमी नहीं है। अधिकार प्राप्त तीसरे समूह के अध्यक्ष ने बताया कि देश में हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन का उत्पादन प्रतिमाह 12 करोड़ 20 लाख टैबलेट से बढ़ाकर 30 करोड़ टैबलेट किया गया है। इस समय 9 करोड़ टैबलेट की आवश्यकता है, जबकि क्षमा करें, इसे कृपया दोबारा सुन लें। इस समय 9 करोड़ टैबलेट की उपलब्धता है, जबकि आवश्यकता सिर्फ ढाई करोड़ टैबलेट की है। अधिकारी ने बताया कि देश में 35 लाख आरटीपीसीआर जांच किट की मांग है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद ने ऐसी 21 लाख से अधिक जांच किट की खरीद के आदेश दिए हैं और 14 लाख से अधिक किट प्राप्त भी हो गई हैं। अध्यक्ष ने कहा कि केंद्र सरकार ने व्यक्तिगत सुरक्षा ड्रेस पीपीई की अधिकतम मांग दो करोड़ तक होने का अनुमान लगाया है और दो करोड़ बीस लाख पीपीई की खरीद के आदेश दिए जा चुके हैं।
मुझे बताने हर्ष होता है कि डोमेस्टिक प्रोडक्शन जो कुछ भी नहीं था, कल की तारीख की मैं बता रहा हूं, एक लाख सत्तासी हजार रोज बन रहे हैं, आ रहे हैं और राज्यों को दे रहे हैं। ये सबसे बड़ी बात है। मेक इन इंडिया हमारा जो कॉन्सेप्ट था यहां भी लाए हैं, इसमें एक भी नहीं था मैन्युफैक्चरर। आपको बताऊं, दो मैन्युफैक्चरर थे 22 मार्च को, तो अभी मुझे इन्फॉर्मेशन दिया है कि चार नए ऐड हो गए हैं, तो 111 लोगों को हमने ऑर्डर दिया है, एक करोड़ तिरासी लाख पीपीई का ऑर्डर दिया है, अभी और भी बढ़ा है इसमें।
उन्होंने कहा कि भारत में प्रतिदिन दो लाख तीस हजार एन नाइन्टी फाइव मास्क का निर्माण हो रहा है।
हमारा डिमांड हमको दिया है 2.72 करोड़, इसमें से टोटल हमने ऑर्डर 2.49 करोड़ का किया है। डोमेस्टिक ऑर्डर है 1.49 है और उसका भी कैपेसिटी बताइए जीरो था, कल का फिगर दे रहा हूं, वो रोज का दो लाख तीस हजार बनना शुरू हुआ है और ये बहुत बढ़ने की संभावना है क्योंकि नए नए मैन्युफैक्चरर्स भारत के ही आ रहे हैं। हमने उसका मशीनरी, स्टिचिंग मशीन, ये सब चीजें भारत में ही उसका पूरा इंतजाम किया गया है और भारत में ही पूरा बन रहा है। तो मेक इन इंडिया अगेन हम लाए हैं।
अधिकार प्राप्त समूह के अध्यक्ष ने बताया कि पिछले पंद्रह दिनों में पीपीई की जांच के लिए नौ नई प्रयोगशालाओं को जोड़ा गया है। उन्होंने बताया कि रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने तीन तरह की पीयू कोटिंग वाली नाइलॉन विकसित की है और इसकी तकनीक स्वदेशी विनिर्माताओं को उपलब्ध करा दी गई है। अध्यक्ष ने कहा कि इस समय चार लाख ऑक्सीजन सिलेंडर उपलब्ध हैं जो मौजूदा जरूरत के लिए पर्याप्त हैं। सरकार ने एक लाख से अधिक ऑक्सीजन सिलेंडरों के आदेश दिए हैं और उद्योगों में इस्तेमाल होने वाली ऑक्सीजन को भी मेडिकल ऑक्सीजन में परिवर्तित किया जा रहा है। अध्यक्ष ने कहा कि वेंटिलेटरों की मांग भी पूरी की जा रही है। इस समय पचहत्तर हजार वेंटिलेटर की मांग है और देश में लगभग बीस हजार वेंटिलेटर उपलब्ध हैं। साठ हजार से अधिक वेंटिलेटर के आदेश दिए गए हैं। गृह मंत्रालय के अधिकारी ने आज बताया कि मंत्रालय ने अलग अलग जगहों पर फंसे विद्यार्थियों, प्रवासी कामगारों, पर्यटकों और तीर्थयात्रियों के लिए रेल सेवा की अनुमति भी दे दी है।
आज गृह मंत्रालय ने आदेश जारी कर उन लोगों की आवाजाही की अनुमति रेल द्वारा भी दी है जो लॉकडाउन की वजह से फंसे हुए हैं, जैसे स्टूडेंट्स, माइग्रेंट लेबर, टूरिस्ट और पिलग्रिम्स। इसके लिए संबंधित राज्य सरकारें एवं रेलवे बोर्ड उचित व्यवस्था करेंगे और सभी हेल्थ प्रोटोकॉल्स का अनुपालन सुनिश्चित करेंगे।
गृह मंत्रालय के अधिकारी ने कहा कि लॉकडाउन के प्रावधानों को लागू कराने, सैन्य अस्पतालों में कोरोना मरीजों के लिए बिस्तरों की व्यवस्था, मास्क और पीपीई के वितरण तथा लोगों में जागरूकता बढ़ाने में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। उन्होंने बताया कि गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों से स्पष्ट किया है कि लॉकडाउन संबंधी संशोधित दिशा निर्देशों के अनुसार खाली या माल से लदे ट्रकों और माल ढुलाई वाले वाहनों की आवाजाही के लिए अलग से किसी पास की जरूरत नहीं है।
आर्थिक गतिविधियों को और आवश्यक वस्तुओं की समयबद्ध आपूर्ति के लिए ये जरूरी है कि गुड्स ट्रैफिक्स को इंटरस्टेट बॉर्डर्स पर रोका नहीं जाए। दिशा निर्देशों के बावजूद देश के कुछ हिस्सों में ट्रक्स और गुड कैरियर्स की मूवमेंट में समस्या आ रही है। गृह मंत्रालय ने फिर से स्पष्ट किया है कि ट्रक्स और गुड्स कैरियर्स की मूवमेंट के लिए चाहे वे भरे हुए ट्रक्स हों या खाली हों, अलग से पास की आवश्यकता नहीं है। राज्य सरकारों को अनुरोध किया गया है कि वे सुनिश्चित करें कि जिला प्रशासन एवं फील्ड एजेंसीज इन निर्देशों का पालन करें।
जम्मू कश्मीर प्रशासन ने कोरोना संबंधी सत्रह विशेष अस्पतालों में बीस हजार से ज्यादा आइसोलेशन बेड और पचास हजार गैर अस्पताल संगरोध बिस्तरों की व्यवस्था की है। राज्य में कोरोना की जांच के लिए चार प्रयोगशालाएं हैं। स्वास्थ्य निधि ऐप की मदद से सबकी स्वास्थ्य जांच की जा रही है, जो अगले कुछ सप्ताहों में पूरी हो जाने की संभावना है। भारत तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी ने कहा है कि पिछले 48 घंटों के दौरान उनके पांच जवानों में दिल्ली में कोविड 19 संक्रमण की पुष्टि हुई है। इनमें से दो जवान दिल्ली में पुलिस के साथ कानून और व्यवस्था की ड्यूटी पर तैनात थे। इन जवानों को झज्जर के अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान तथा दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में भर्ती कराया गया है। सीमा सुरक्षा बल में कोविड 19 संक्रमण के मामले पहली बार सामने आए हैं। बल की कंपनी के सभी नब्बे कर्मियों को क्वारंटीन किया गया है। मध्य प्रदेश में राज्य सरकार ने लॉकडाउन के कारण देश के अन्य हिस्सों में फंसे हुए राज्य के लोगों की सुरक्षित वापसी सुनिश्चित करने के लिए सात वरिष्ठ भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिकारियों को नियुक्त किया है। इन अधिकारियों को अलग अलग राज्यों की जिम्मेदारी सौंपी गई है। ये सभी अधिकारी मध्य प्रदेश में फंसे हुए अन्य राज्यों के लोगों को भी वापस भेजने का काम करेंगे। एक रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश के अतिरिक्त मुख्य सचिव और राज्य स्तरीय नियंत्रण कक्ष के प्रभारी आईसीपी केशरी ने बताया कि ये अधिकारी विभिन्न राज्यों के प्रशासनिक अधिकारियों के साथ समन्वय बनाकर मध्य प्रदेश के लोगों की वापसी सुनिश्चित करेंगे। इस बीच मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दावा किया कि राज्य में कोरोना वायरस मामलों की संख्या में महत्वपूर्ण गिरावट आई है। उन्होंने बताया कि कल परीक्षण के लिए भेजे गए कुल नमूनों में से केवल दो दशमलव चार फीसदी ही पॉजिटिव मिले हैं। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने भी कहा कि राज्य में कोरोना वायरस की स्थिति में सुधार हो रहा है। रोजाना बड़ी संख्या में मरीजों को छुट्टी दी जा रही है और लोग स्वस्थ होकर घर लौट रहे हैं। मध्य प्रदेश में अब तक कोविड 19 के 2625 मामले सामने आए हैं। इनमें से एक लोगों की मृत्यु हुई है, जबकि आठ लोग पूरी तरह से स्वस्थ हो गए हैं। आज भी राज्य के छिहत्तर कोविड 19 मरीजों को अस्पतालों से छुट्टी दी गई है। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
पंजाब में आज कोविड 19 के 105 मामले सामने आए हैं, जिनमें से महाराष्ट्र के नांदेड़ से लौटे सत्तासी श्रद्धालु संक्रमित पाए गए हैं। इसके साथ ही राज्य में अब तक कुल संक्रमित मरीजों की संख्या पांच सौ पचासी हो गई है। अब तक 108 मरीजों को ठीक होने के बाद छुट्टी दे दी गई है और इस वायरस से 20 लोगों की मृत्यु हुई है।
कोविड 19 महामारी प्रकोप के मद्देनजर महाराष्ट्र सरकार महात्मा ज्योतिबा फुले जन आरोग्य योजना के तहत राज्य की शत प्रतिशत आबादी को मुफ्त इलाज की सुविधा उपलब्ध कराएगी। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि इसके साथ ही महाराष्ट्र राज्य के लोगों को मुफ्त और कैशलेस बीमा सुविधा प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। महाराष्ट्र में अब तक संक्रमण के दस हजार चार मामले सामने आए हैं और चार सौ उनसठ लोगों की मौत हुई है। और ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
मुंबई में कोविड 19 के मामलों में वृद्धि के साथ राज्य सरकार ने आज कहा कि 2000 अतिरिक्त बेड की व्यवस्था शहर में की जाएगी। इसके अलावा घनी आबादी वाले इलाकों में रहने वाले और बुजुर्ग जिन्हें उच्च रक्तचाप, मधुमेह और अन्य बीमारियां हैं, उनका सर्वेक्षण किया जाएगा और यदि आवश्यक हो तो उन्हें संस्थागत संगरोध के लिए भेजा जाएगा। राज्य के 36 जिलों में से रेड जोन वाले 14 जिले हैं, ऑरेंज में 16 और ग्रीन जोन में 6 जिले हैं। मालेगांव जहां कोविड 19 रोगियों की संख्या लगातार बढ़ रही है, उस पर ध्यान आकर्षित करते हुए राज्य सरकार ने कहा कि मालेगांव में 100 प्रतिशत क्लिनिक खुले रखे जाने का आदेश दिया गया है और यदि कोई आदेश का पालन नहीं करता है तो उस क्लिनिक का लाइसेंस रद्द कर दिया जाएगा। इस बीच हरे और ऑरेंज क्षेत्रों में आर्थिक गतिविधियां धीरे धीरे शुरू हुई है। लातूर जिले में चीनी कारखानों ने सामाजिक भेद और अन्य आवश्यक सावधानियां बरतकर निर्धारित दिशा निर्देशों के तहत काम करना शुरू कर दिया है। कुणाल शिंदे, आकाशवाणी समाचार, मुंबई।
भारतीय वैज्ञानिक और अनुसंधानकर्ता कोरोना से मुकाबले के लिए कई साधनों और तरीकों का इस्तेमाल कर रहे हैं। हैदराबाद का कोशिकी और आणविक जीव विज्ञान केंद्र सीसीएमबी कोरोना की जांच करने वाली एक बड़ी प्रयोगशाला है। केंद्र के निदेशक डॉक्टर राकेश मिश्र ने आकाशवाणी से विशेष बातचीत में बताया कि ये प्रयोगशाला नमूनों की पूलिंग करने वाला देश का एकमात्र केंद्र है।
सैंपल को पूल करके टेस्ट करना, जैसे अगर बहुत सारे नेगेटिव आते हैं, सौ में एक दो ही पॉजिटिव होते हैं, तो हम सौ को बीस का ग्रुप बना लेते हैं, पांच पांच का, और फिर उसको टेस्ट करके हम बीस टेस्ट से ही सौ का रिजल्ट बता सकते हैं। अगर एक दो पॉजिटिव आ गया तो उसको जाके फिर से कर लेंगे पांच या दस उसके, तो मतलब पच्चीस तीस टेस्ट करके हम सौ का रिजल्ट दे देते हैं। इसका मतलब हुआ कि आपका टाइम बचा, आप जितने में सौ टेस्ट करते थे अब उसमें आप चार सौ पांच सौ टेस्ट कर सकते हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट आपका खर्चा बचा, क्योंकि अब आप सिर्फ तीस टेस्ट कर रहे हो सौ की बजाय, तो आप तीन गुना सेविंग कर रहे हो। नहीं तो हर टेस्ट जो है आपको पता होगा कि इसमें तीन चार हजार तक का खर्चा हो सकता है, तो इससे बहुत सेविंग होती है और सुविधा होती ज्यादा टेस्ट करने में।
आकाशवाणी की विशेषज्ञ सलाह की श्रृंखला के अंतर्गत हम आपको कोविड 19 महामारी के बारे में विशेषज्ञ डॉक्टरों की राय से अवगत कराते हैं। इस श्रृंखला में आकाशवाणी से बातचीत में नई दिल्ली के सीताराम भारती विज्ञान और अनुसंधान संस्थान के वरिष्ठ परामर्शदाता डॉक्टर अमरचंद बजाज ने साफ सफाई के महत्व पर जोर दिया और बताया कि कोरोना वायरस को कैसे रोका जा सकता है।
जब तक हमारे पास उनकी ट्रीटमेंट वैक्सीन या मेडिसिन के रूप में ना निकले तब तक हमें जो प्रिकॉशनरी मेजर्स है वो फॉलो करने हैं। जहां जरूरत ना हो उसमें घर से बिल्कुल बाहर ना निकले, कोशिश करें कम से कम बाहर निकलना है। और जब कि निकलना भी पड़ा घर से बाहर तो कोशिश करें कि जहां आप दो लोग खड़े हैं करीब दो मीटर दूर खड़े रहें, नहीं तो कम से कम एक मीटर दूर खड़े रहें।
लोकनायक जयप्रकाश नारायण अस्पताल दिल्ली के डॉक्टर नरेश गुप्ता ने आकाशवाणी से बातचीत में कहा कि ज्यादातर मामलों में कोविड 19 संक्रमण स्वयं तक ही सीमित है और बहुत कम रोगियों को अस्पताल में भर्ती करने की जरूरत पड़ती है।
कॉमन कोल्ड और कोरोना वायरस इन्फेक्शन दोनों की दोनों आमतौर से अपने आप ही सेटल कर जाते अस्सी प्रतिशत में तो ऐसी भी तकलीफ नहीं करते हैं या इतनी हल्की करते हैं कि लोग घर पे ही ठीक हो जाते हैं। दस पंद्रह परसेंट में उनको अस्पताल जाके कुछ दवाई दी जाती है और वो सेटल हो जाते हैं। पांच परसेंट या उससे कम वाले हैं जो कि दाखिल होना पड़ता है। तो फर्क आप नहीं कर पाएंगे, सेटल आप हो जाएंगे, लेकिन इसका बचाव अपने लिए जिससे कि हॉस्पिटलाइजेशन की नौबत ना आए और उससे ज्यादा दूसरों को ना लगे, क्योंकि ये जरूरी नहीं कि किसी इंसान को अगर हल्के रूप में कोरोना वायरस हुआ है तो जिससे उस इंसान को लगेगा वो भी हल्का ही होगा, वो इतना तीखा हो सकता है कि वो जानलेवा भी हो सकता है, तो वो जानना जरूरी है।
ये समाचार हमारी website news on A I R dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on A I R पर भी उपलब्ध हैं।
आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर फिर से एक नजर। केंद्र सरकार ने पूर्णबंदी चार मई से दो और सप्ताह के लिए बढ़ाई, ग्रीन जोन इलाकों में छूट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उड्डयन और ऊर्जा क्षेत्र की समीक्षा के लिए अलग अलग बैठकें की। रेल मंत्रालय विभिन्न स्थानों पर फंसे प्रवासी मजदूरों और अन्य लोगों के आवागमन के लिए श्रमिक स्पेशल रेलगाड़ियां चलाएगा। तेलंगाना से पहली विशेष रेलगाड़ी झारखंड के लिए आज रवाना। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा, मरीजों की स्वस्थ होने की दर पिछले चौदह दिन में 25 प्रतिशत से अधिक हुई, चिकित्सा उपकरणों की कोई कमी नहीं। सात राज्यों की 200 नई मंडियां कृषि उपज के विपणन के लिए ई नैम प्लेटफॉर्म से जुड़ी। और आज अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाया जा रहा है।
सात राज्यों की 200 नई मंडियां आज से कृषि उत्पाद की बिक्री के लिए ई नैम यानी ई राष्ट्रीय कृषि बाजार मंच में शामिल हो गई हैं। इनमें राजस्थान की चौरानवे, तमिलनाडु की 27, उत्तर प्रदेश और गुजरात की 25-25, उड़ीसा की 16, आंध्र प्रदेश की 11 और कर्नाटक की दो मंडियां शामिल हैं। इसके साथ देश में ई नैम मंडियों की कुल संख्या सात सौ पचासी हो जाएगी। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि इस महीने के अंत तक लगभग एक हजार मंडियां ई नैम मंच से जुड़ जाएंगी। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री का कृषकों के फायदे के लिए प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल का सपना जल्द ही साकार हो पाएगा। ई नैम से अब तक एक करोड़ छियासठ लाख किसान और एक लाख अट्ठाईस हजार व्यापारी जुड़ चुके हैं। ये मंच राज्य की सीमाओं से परे व्यापार की सुविधा प्रदान करता है।
उपभोक्ता कार्य मंत्री रामविलास पासवान ने एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना के तहत पांच और राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों को शामिल करने की मंजूरी दे दी है। ये राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब, हिमाचल प्रदेश तथा दादरा नागर हवेली और दमन और दीव। श्री पासवान ने आज राशन कार्ड धारकों के लिए राष्ट्रीय पोर्टेबिलिटी योजना लागू करने की प्रगति की समीक्षा की। इस योजना के तहत सत्रह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लगभग साठ करोड़ लाभार्थियों को राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय पोर्टेबिलिटी की सुविधा प्राप्त होगी।
उत्तर प्रदेश में एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय राशन पोर्टेबिलिटी राज्य की सभी सार्वजनिक वितरण प्रणाली की दुकानों पर आज से लागू हो गई है। राज्य सरकार ने इस योजना को लागू करने का निर्णय लिया है, जिसके अंतर्गत राज्य का निवासी या अन्य कोई व्यक्ति सार्वजनिक वितरण प्रणाली की दुकानों से राशन प्राप्त कर सकता है।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि राज्य सरकार श्रमिकों के कल्याण के लिए हर संभव प्रयास कर रही है। राज्य सरकार अन्य राज्यों से अपने सभी प्रवासी श्रमिकों को वापस लाकर उनकी देखभाल कर रही है। कुल चार करोड़ रुपए आज श्रमिकों के खातों में हस्तांतरित किए गए। मुख्यमंत्री ने आज विश्व श्रमिक दिवस पर वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए राज्य भर के श्रमिकों से बातचीत की और राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं की समीक्षा की।
आज अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस है। इसे मजदूर दिवस या मई दिवस के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन को मजदूरों के योगदान के सम्मान के रूप में मनाया जाता है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इस अवसर पर उन्हें शुभकामनाएँ दी हैं। एक ट्वीट संदेश में श्री कोविंद ने कहा कि ये दिन करोड़ों मजदूरों के कठिन परिश्रम के सम्मान को समर्पित है। उन्होंने कहा कि ये लोग बेहतर और समृद्ध भारत की नींव हैं और सच्चे अर्थों में राष्ट्र निर्माता हैं। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने गुजरात और महाराष्ट्र के स्थापना दिवस पर वहाँ के लोगों को शुभकामनाएँ दी हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आशा व्यक्त की है कि गुजरात लगातार प्रगति करेगा। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में खुशहाली आएगी और वो सुरक्षित रहेगा।
आकाशवाणी का समाचार सेवा प्रभाग आज रात नौ बजकर पच्चीस मिनट पर फोन इन कार्यक्रम में कोविड 19 पर विशेष परिचर्चा प्रसारित करेगा। राम मनोहर लोहिया अस्पताल के वरिष्ठ फिजिशियन डॉक्टर देश दीपक इस परिचर्चा में भाग लेंगे।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्र सरकार ने पूर्णबंदी चार मई से दो और सप्ताह के लिए बढ़ाई। ग्रीन जोन इलाकों में छूट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उड्डयन और ऊर्जा क्षेत्र की समीक्षा के लिए अलग अलग बैठकें की। रेल मंत्रालय विभिन्न स्थानों पर फंसे प्रवासी मजदूरों और अन्य लोगों के आवागमन के लिए श्रमिक स्पेशल रेलगाड़ियाँ चलाएगा। तेलंगाना से पहली विशेष रेलगाड़ी झारखंड के लिए आज रवाना। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा, मरीजों की स्वस्थ होने की दर पिछले चौदह दिन में 25 प्रतिशत से अधिक हुई। चिकित्सा उपकरणों की कोई कमी नहीं और सात राज्यों की 200 नई मंडियाँ कृषि उपज के विपणन के लिए ई नैम प्लेटफॉर्म से जुड़ी। इसके साथ ही कोविड 19 पर यह विशेष समाचार कार्यक्रम समाप्त हुआ। नमस्कार।
नमस्कार।